हेलो बच्चों, स्वागत है आपका PIE Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक Class 10 के लिए Worksheet no. 16, जो हमने Worksheet no. 15 करी थी उसी का सेकंड पार्ट है। क्या था? Relation between zeros and coefficient of polynomial, continue, वही टॉपिक अभी चल रहा है। क्या सीखा था उसमें? एक तो हमने स्टैंडर्ड फॉर्म सीखी थी पॉलिनोमियल की, क्या होती है। नंबर ऑफ जीरो हमने सीखे थे कि क्वाड्रेटिक जो पॉलिनोमियल होता है उसका नंबर ऑफ जीरो दो ही हो सकते हैं क्योंकि मैक्सिमम इसकी पावर टू है। सम ऑफ जीरोज का फार्मूला सीखा था माइनस के बी अपॉन ए। अब B upon B A B C क्या होते हैं हमने पिछली वर्कशीट में सीख लिया है। और प्रोडक्ट ऑफ जीरो हमने सीखी है सी अपॉन ए। ठीक है, आइए अब हम क्वेश्चन करते हैं। कह रहा है देखो इधर, कहता है the sum of zeros, sum of, देखो ये आपको अल्फा बीटा बनाने की जरूरत नहीं है, तो सम ऑफ जीरोज का फार्मूला लिखा और इसके जगह क्या है माइनस थ्री अपॉन ये दे रखा है आपको, ठीक है, ये पूरा था, तो ये तो minus B upon A formula होता है और इसके जो वैल्यू दे रखी है आपको माइनस थ्री अपॉन ए दे रखी है। अगर मैं इसको अलग से ऐसे लिख लूँ तो ऐसे ही रहने दो, कोई, कोई इसको भी लिखने की जरूरत नहीं है, ऐसे रहने दो। ये हो गई first equation. Now product of zeros, इससे कोई मतलब नहीं है, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो का फार्मूला सी बटे ए होता है और ये हमको दे रखा है, अ, वन बाय फोर, तो ये हो गई हमारी सेकंड इक्वेशन। अब ज़रा फ्रॉम वन यहाँ पर लिख सकते हैं, from equation one and equation two, ज़रा ध्यान से देखो, ए की वैल्यू नीचे यहाँ पर जहाँ पर ए है नीचे वहाँ चार है, यहाँ भी चार है, तो ए की वैल्यू तो चार आ गई। ऐसे फिर बी माइ, फिर क्या आ गया, माइनस बी की जगह पर माइनस तीन है, तो बी की जगह पर क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। हमने डायरेक्ट कंपेरिजन करा था क्योंकि ऊपर माइनस बी है इधर माइनस तीन है, तो माइनस से माइनस हट गया तो बी की वैल्यू ओनली तीन बची, और यहाँ पर सी के प्लेस पर क्या है वन है, तो ये सी की वैल्यू आ गई। अब मानक रूप हमारे पास यानी स्टैंडर्ड फॉर्मूले ये होता था A x square plus B x plus C, क्या होता था, ये आपको लाइन लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्या लिखोगे, रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल is, तो देखो ये होता था हमारे पास, क्या होता था ए एक्स स्क्वायर प्लस के बी एक्स प्लस के सी। अब इसमें ए के प्लेस पर ये रख दिया, बी के प्लेस पर बी की वैल्यू और सी के प्लेस पर सी की वैल्यू, तो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल इस तरह से फाइंड आउट हो गया। आइए अब सीधे नेक्स्ट एग्जांपल करते हैं, बाकी इसमें कुछ खास है नहीं हमारे काम का। Sum of sum and product, ठीक है, किसका जीरो, तो भाई वही उसी तरीके से करते हैं। सम ऑफ जीरोज माइनस के बी अपॉन ए, वो दे रखा है हमें फोर। ऐसी प्रोडक्ट वो था सी बटे ए, वो दे रखा हमको सेवन, उसके नीचे भी वन, इसके नीचे भी वन। फर्स्ट इक्वेशन देखो नीचे यहाँ पर क्योंकि इस साइड दोनों में ए है तो इस साइड भी सेम वैल्यू होनी चाहिए, वो ज़रूरी है। तो ए की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई वन, बी की वैल्यू माइनस बी की वैल्यू फोर है तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस फोर, माइनस उधर चला जाएगा, और सी की वैल्यू क्या हो जाएगी चार। हालांकि ये खाली ए की वैल्यू पूछ रहा है और किसी की वैल्यू नहीं पूछ रहा, हमने सबकी निकाल के दिखा दी, ठीक है। तो बाकी अगर आपसे कुछ भी पूछे तो आप इस तरह से कर सकते हो। Now question कहता sum of zeros, sum of zeros दे रखा, प्रोडक्ट दे रखा, फाइंड द पॉलिनोमियल, जैसा पहला क्वेश्चन था। सम ऑफ जीरोज का मतलब सम ऑफ जीरोज लिखना है इक्वल माइनस के बी अपॉन ए, और ये दे रखा आपको पंद्रह बटे चार, फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। फिर प्रोडक्ट ऑफ जीरो वो सी अपॉन ए, ये दे रखा आपको तीन। अब जरा ध्यान देखो, देखो ऊपर यहाँ नीचे क्या है वन, ऊपर ए के सामने चार आ रहा, नीचे ए के सामने वन आ रहा, तो ये तो गलत बात है, दोनों जगह सेम ही आना चाहिए। तो हम इसको क्या करेंगे, फोर से डिवाइड फोर से मल्टीप्लाई, ये हो गया बारह बटे चार। अब ठीक है, अब हम सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। अब ए की वैल्यू आ गई हमारे पास चार, बी की वैल्यू एक्चुअल में ये माइनस बी की वैल्यू आती है पंद्रह, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस के पंद्रह, और सी की वैल्यू क्या आ गई बारह। तो ए बी सी हमें पता चल गए। अब हमारे पास जो स्टैंडर्ड फॉर्म थी वो क्या थी, A x square B x plus C, तो इस इसमें रख दो तो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, तो माइनस के फिफ्टीन एक्स और प्लस के बारह। This is the required polynomial, simple. Next find the quadratic polynomial, sum and product. देखो पहले के जैसा ही है, सम एंड प्रोडक्ट, यहाँ तो फिर भी फ्रैक्शन में दे रखा था, सिंपल है, इसको अपना आप करोगे आप। Now to zeroes, ये दो जीरोज हमें दे रखे हैं, find sum, find product and value of B, ये बहुत अच्छा है। तो फाइंड सम, तो क्या लिख सकते हैं हम, sum of zeros. Sum of zeros क्या होता था हमारे पास, माइनस के बी बटे ए, लेकिन यहाँ तो हमें दे रखा है माइनस के चार और माइनस के छः, तो माइनस के बी बटे ए, ये आ गया माइनस के दस, यानी माइनस के दस बटे एक, तो माइनस दस, ये तो माइनस दस आ गया भाई, ये तो ठीक है, ये तो आंसर आ गया, सम ऑफ जीरोज निकल गया। इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लो। ऐसे ही प्रोडक्ट ऑफ जीरोज वो सी बटे ए होता है, तो माइनस के चार और माइनस के छः को गुणा कर दो, तो सी बटे ए क्या आ गया भैया, चौबीस आ गया, चौबीस बटे एक। तो देखो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को कंपेयर करेंगे तो ए की वैल्यू पता चल गई वन, बी की वैल्यू देखो माइनस से माइनस हट जाएगा, बी की वैल्यू हमारे पास आ गई टेन और सी की वैल्यू आ गई हमारे पास ट्वेंटी फोर। तो आपको जिसकी चाहिए उसकी आप लिख सकते हो इजीली, सिंपल। नाउ नेक्स्ट क्या था, find the sum of zeros of the polynomial. तो इससे कंपैरिजन करेंगे जब हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से, क्या है हमारी standard form, a x square plus के बी एक्स प्लस के सी। तो ए की वैल्यू सिक्स निकल के आ रही है, बी की वैल्यू इलेवन आ रही है और सी की वैल्यू हमारे पास फाइव आ रही है। इन दोनों को कंपेयर कर लो, ए बी सी की वैल्यू पता चल गई, तो सम निकाल लो भैया। सम ऑफ जीरोज क्या होता है, माइनस के बी बटे ए, यानी कि माइनस के ग्यारह बटे छः। प्रोडक्ट निकाल लो, प्रोडक्ट क्या होता है, सी बटे ए, यानी कि पाँच बटे छः। तो सिंपल इस तरह से सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए और वर्कशीट भी एंड होती है। ये सभी क्वेश्चन अपनी कॉपी में करिए, उसकी साफ सी फ़ोटो खींचिए और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पे सेंड कीजिए। धन्यवाद।